नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है ARCHANAHIDDENRECIPE में। तो ये जितिया स्पेशल TraditionalRecipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, नहाय खाए वाली थाली है। तो सबसे पहले मैं ये कंदा ले ली हूँ, उसको बहुत लोग बंडा भी बोलते हैं, तो हमको बंडा बोलना पसंद नहीं है, पर बोला जाता है बहुत जगह बंडा भी इसको। तो जितिया में इसको भी खाया जाता है। तो सबसे पहले हम इसको उबाल लेंगे। तो इसका पीछे वाला पार्ट हम काट देंगे। अगर इसको किसी गमले या प्लांटर में डाल देंगे ना तो फिर से ये कंदा आपको मतलब अगले साल खाने के लिए मिल जाएगी। तो आप कोशिश करें कि इसको फेंके नहीं, अपने गार्डन या मतलब गमले में ज़रूर गाड़ दें। तो मैं दिखाऊंगी पिछले साल का कैसे हो गया है। तो इस तरह से तीन या चार कट लगा दे। तो इसको पहले हम अच्छे से धो लिए हैं और धोने के बाद चूँकि ये थोड़ी सी खाज करती है, नोचती है, हाथ काटती है, तो हाँ अपना उंगली को दूरी बनाए या सरसों का तेल हाथ में लगा के इस तरह से काटे। तो मैं खैर तेल नहीं लगाई हूँ, दूरी बना के काट रही हूँ। सब बहुत ताज़ी है, यही दिखा रही हूँ कि इसमें से दूध निकल रहा है, तो ये बहुत ताज़ी है। तो इस तरह से कुकर में डाल के उबाल लेंगे तो ये बनती है। तो छोटा वाला कुकर में डाल के तीन चार सीटी में अच्छे से सीज जाती है। तो सीम आँच पे रख देंगे ना तो ये बहुत अच्छे से सीज जाती है। इधर एक छोटी वाली कढ़ाई ले ली हूँ, उसी में जीरा और हरी मिर्च का फ़ोरन डाल दिया। तो ये नोनी है, झींगा है, तो नोनी झींगा तो बनता ही है, अब पोई का पत्ता भी है, तो हम इसका छौंका लगा रहे हैं। तो दोस्तों इधर लहसुन प्याज चलता है हमारे तरफ बिहार में, इधर तो इसमें प्याज का छौंका लगा के और इसको Noni ke saag और झींगा डाल दिए हैं। और एक ही साथ बना लेने ना, चूँकि ये नियम है तो नियम के बहुत ज़्यादा नहीं मैं बना रही हूँ, आप देख रहे हैं। तो बस दो से तीन लोग बनेंगे। तो ये बात दिखा रही हूँ। तो ये झींगा नहीं, ये खर्रो है। झारखंड के लोग इसी को झींगा समझते, तो ये झींगा नहीं है, खर्रो है। आ, इसमें झींगा में ना लाइन मतलब खड़ी वाली लाइन नहीं होती है। तो ढाँप दिए हैं सब्जी को। और इधर हम रागी का आटा ले लेंगे, जिसको नाचनी, Marua जो भी बोले। तो देखिए ये इस तरह से, तो मैं हम सब तरह का आटा मंगा के रखते हैं दोस्तों, मिला के ही हम मिक्स आटा बनाते हैं। तो ले लेंगे तो ये बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो इसको हम गर्म पानी में ही सानेंगे, थोड़ा सा नमक, ताकि आटा खाने में फीकी ना लगे। तो ये काला नमक है, तो पानी को गर्म कर लिए हैं। इसको हल्का हल्का पानी डाल डाल के सान लेंगे। तो ये दोस्तों ये आ, मतलब सेम डे का ही वीडियो है, चौबीस तारीख का वीडियो है। तो मैं एडिट करके आपके लिए ये वीडियो आ, मतलब शॉर्टली ही वीडियो बनाई हूँ, बहुत डिटेल से नहीं बनाई हूँ वो वीडियो को।
एक मेमोरी की तरह। थोड़ा सा पानी ज़्यादा पड़ गया था तो इस तरह से निकाल लेंगे। चूँकि ये ग्लूटेन फ्री आटा होती है तो मतलब गर्म पानी से सान के थोड़ा देर रख देने से ना थोड़ी सी मतलब अच्छे से बनती है और ये अंदर से सीज भी जाती है। तो देखिए कितना सुंदर चिकना है, आटा बना है। और ये ये सब चीज़ बनने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता। ये तीन से चार मिनट में ये भी सब्ज़ी थोड़ा आटा सान रहे थे तब तक सब्ज़ी बन गई है तो इसको बंद करके निकाल देंगे। बन के तैयार हो गई है और इधर कंदा भी हमारी ठंडी हो गई थी, सुबह ही इसको उबलने के लिए डाल दिए थे। तो इस, इसको अब गरम गरम में छील के ना मतलब मैश कर लेंगे ना तो बहुत अच्छे से ही थोड़ी ठंडी हो गई थी अभी मतलब दस बजने के लमसम है, दस बज रहा है तो हम नहा वहा के आ गए हैं। तो ये सब काम हम नहा के ही कर रहे हैं दोस्तों, नियम से ही किया जाता है। तो इस तरह से सारा कंदा को हम आइए ना देसी ओल से भी ये इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है यार। ये हफ्तों चलती, हफ्ता से ज़्यादा पंद्रह दिन बीस दिन भी चलती, ख़राब नहीं होती है। इसको आप फ्रिज में रख दे बना के और एक हफ्ता तो बाहर ही ख़राब नहीं होती है। तो इस तरह से अजवाइन मंगरेला ले लेंगे तो हाथ में थोड़ा सा कट मतलब क्रश कर लेने से ना तेल एरोमा इसका बाहर निकल आता है। और थोड़ी सादी सादी ना लगे तो हल्दी मैं एक पिंच डाली हूँ। और इसमें अदरक अदरक है एक इंच के लमसम और हरी मिर्च और लहसुन, तो एक पुट लहसुन भी डाल दिए हैं। तो इस तरह से बारीक बारीक कट कर लिए, आप चॉपर में चॉप कर सकते हैं। एकदम ट्रेडिशनल ये बनती ही है दोस्तों, सबके घर में बनती है इधर बिहार में। तो ये नमक डाल दिए हैं और नींबू इसमें जाएगा दो, करीब आधा किलो से ज़्यादा मतलब कंदा था तो ये दो नींबू हम काट लिए हैं तो दोनों नींबू डालेंगे। थोड़ा इसमें खटाई ज़रूरी है। और सौ ग्राम के लमसम ये कच्चा सरसों का तेल है, तो पहले मैं आधा डाली हूँ, आधा डाल के मिला लेंगे। ये मतलब जो चोखा बनती है ना, ये चोखा या अचार जो भी कहे, जैसे देसी ओल के ही टेस्ट का होता है ये, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और कंदा का तो सब्जी फ्राइज करके भी खाएंगे, इसका चाट भी तो सब कुछ बनता है। अब इतना कोई इस तरह से खाने वाले हैं ना बनाने वाले हैं, तो ये सब चीज़ें धीरे धीरे अब लुप्त होते जा रही है दोस्तों। तो इस तरह से एक मेमोरी की तरह ज़रूर बनाएं अपने फैमिली के लिए। और रागी का आटा भी मेरे तरफ मतलब एवरीडे खाए या ना खाए, साल में एक बार हर कोई खाता है ये वाला।
साल में एक बार बनना ही है, मस्ट है, ये बनेगा ही। रागी का, Marua का आटा, Kanda ka chokha, Noni ke saag, ये तो बनेगा ही। देखिए बहुत कुछ बन के तैयार हो गए। देखने से देखिए इसका साइन कितना एकदम वही देसी उल की तरह इसका साइन है। तो तवा भी चढ़ा दिए हैं, तो तवा को हल्का सा ग्रीस कर देंगे घी से। घी, रिफाइन ऑयल जो भी आप खाते हैं ग्रीस कर देंगे। वैसे सटती तो नहीं है, पर गर्म पानी में हम साने हैं तो थोड़ा मोटी रोटी होती है ना, तो हल्का सीजने में टाइम लगता है। और इसके लिए ना कुछ चकला बेलना किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। अब तवा में हाथ में पानी लगा के और पतला बनाना चाहते हैं तो हाथ से फैला दे, ये मतलब टूटेगी नहीं, फैल जाएगी आँच को धीमा करके। तो ये छोटा छोटा पाँच को रोटी हम और बना देंगे। तो ये नियम का बनता है चलो सियारो ये सब का। इस तरह से ना हम सारी रोटी बना लेंगे जितना हमको ज़रूरत है। एकदम Traditional thali है दोस्तों, वो मतलब बनती ही है इस साल में एक बार तो ज़रूर बनती है। इतना बड़ा बड़ा रोटी हम पतला पतला बना लिए हैं। देखिए सर्व भी कर लिए हैं Kanda ka chokha, और भी कुछ बना था। तो देखिए ये आलू गोभी की सब्जी है और ये Noni ke saag है, Kanda ka chokha है। Thank you for watching.